तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि जो गला होता है वो शोल्डर से इस तरीके से क्यों गिरता है, ठीक है। आप ध्यान से मेरी बात को समझना। ये देखिए मैंने बैक और फ्रंट की कटिंग तो की हुई है, ये इसका बैक है और ये इसका फ्रंट है, ठीक है। मोस्टली बिगनर्स क्या करते हैं, यहाँ पे जो कटिंग करते हैं ना कुर्ती के शोल्डर की, वो बिल्कुल सीधे की कटिंग करते हैं। आपको सीधे की कटिंग कभी नहीं करनी, ठीक है। जैसा कि मैं आपको थोड़ा समझा देता हूँ, इसको मैं इस तरीके से रख देता हूँ और मैं रखता हूँ इसको इस तरीके से, ठीक है। अब आप देखें मैंने इस तरीके से बिल्कुल सीधा निशान इसके अंदर लगा रखा है, ठीक है, लेकिन ये वाला निशान यहीं तक है। यदि मैं इस निशान को बिल्कुल सीधा लगाऊंगा ना तो ये निशान यहाँ पे आ जाएगा। तो देखिए दोस्तों, आपको ये मेरी बात समझ में आ गई होगी कि ये वाला जो निशान है ना, इसको मैं बिल्कुल सीधा लेके जाऊंगा तो ये यहाँ तक आएगा। तो मैंने जो कटिंग की है ना वो यहाँ तक तो बिल्कुल सीधे की की है, बाद में मैंने इस तरीके से डाउन में कर दी है, ठीक है। अब मैं बैक को इस तरीके से रखता हूँ, ये देखें, ठीक है, और फ्रंट को मैं इसके ऊपर इस तरीके से रखता हूँ। तो आप जब कभी कटिंग करें इसकी तो बिल्कुल सीधे की कभी ना करें, यानी कि जो हाफ होता है ना यहाँ तक आप सीधे की कटिंग करें, उसके बाद में इसको इस तरीके से हाफ इंच या पौना इंच डाउन में लेकर जाएँ। आप डाउन में लेकर जाओगे तो होगा क्या, जो गला होता है ना इस तरीके से नहीं फैलेगा। मैं आपको एक कुर्ती पे प्रैक्टिकली समझा देता हूँ। ये देखें, एक कुर्ती है मेरे पास में, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है। अब आप थोड़ा गौर से देखना, इसके जो शोल्डर है ना हल्के से इस तरीके से डाउन में अंदर की साइड झुके हुए हैं, ठीक है, क्योंकि इसमें क्या इस तरीके से तिरछी सिलाई लगी हुई है, क्योंकि इसकी कटिंग में हम थोड़ा सा तिरछा करेंगे तो जाहिर सी बात है सिलाई भी तिरछी होगी, इसलिए आपको ये हल्का सा डाउन में नज़र आ रहा है, ठीक है। यदि मैं इसकी बिल्कुल सीधी सिलाई लगा देता और सीधे की कटिंग करता ना तो होता क्या, जब आप कुर्ती को पहनते तो इस तरीके से गला फैल जाता और शोल्डर से उतरता, ठीक है। आप जब इसके डाउन में इस तरीके से कटिंग करेंगे उसके बाद में क्या होगा, ये इस तरीके से आ जाएगा और जो शोल्डर से है ना, जो हमारे ये है इस तरीके से चिपके रहेंगे, उससे होगा क्या, गला इस तरीके से नहीं फैलेगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ पहला डाउट आपका क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अब बात करें दूसरे डाउट की कि कई बार क्या होता है, जो फ्रंट वाला गला होता है ना, ये इस तरीके से पीछे की साइड चला जाता है, ये क्यों जाता है, ये भी आप ध्यान से समझें। इसके लिए आपको क्या करना है, हमेशा बैक और फ्रंट को छोटा बड़ा कट करना है। अब आप यहाँ ध्यान से समझें, जो बैक वाला पार्ट है ना ये बड़ा है और फ्रंट वाला छोटा है, हाफ या पौन इंच छोटा है, ठीक है। आप जब छोटे बड़े कटिंग करोगे ना तो होगा क्या, जो फ्रंट वाला पार्ट है नहीं पीछे की साइड नहीं जाएगा। अब आपके दिमाग में एक डाउट आ रहा होगा, यदि हम छोटे बड़े की कटिंग करेंगे तो इसकी स्टिचिंग किस तरीके से करेंगे। स्टिचिंग आपको सेम इसी तरीके से करनी है जैसे नॉर्मली हम करते हैं, इनको बराबर रखना है इस तरीके से, ठीक है, और इसकी स्टिचिंग करनी है। जो बॉडी की जो शेप होती है ना, आप कभी गौर से देखना, मेरे पास में यहाँ पे कोई महिला नहीं है वरना मैं आपको दिखा देता, जो बॉडी का जो शेप होती है वो हल्की सी इस तरीके से शोल्डर के डाउन में होती है, ठीक है। इसलिए हम इसकी इस तरीके से तिरछे की कटिंग करते हैं और छोटा बड़ा इसको रखते हैं। तो दो डाउट्स आपके क्लियर हो गए होंगे कि गला पीछे की तरफ क्यों जाता है, ठीक है। आप छोटा बड़ा रखोगे तो कभी गला पीछे की तरफ नहीं जाएगा और इस तरीके से डाउन में कट करोगे तो गला इस तरीके से नहीं फैलेगा, ठीक है। अब बात करते हैं armhole में झोल क्यों आता है, इसको भी आप ध्यान से समझें। armhole में झोल आने का मेन कारण ये होता है, बिगिनर्स क्या करते हैं, जो भी सीने का मेजरमेंट होते हैं ना, वो armhole को जस्ट नीचे यहाँ पे रखते हैं, निशान लगा देते हैं और फिटिंग इसकी कर देते हैं। इसके कारण armhole में झोल आता है। आपको इस तरीके से कभी नहीं करना। आपको क्या करना है, ये जो armhole वाली जगह है इसके ढाई इंच नीचे आपको बिल्कुल सीधा निशान लगाना है, जो कि मैंने ऑलरेडी लगाया हुआ है, ठीक है। अब जो भी आपका मेजरमेंट है वो आपको यहाँ पर रखना है, ठीक है। लेकिन मेजरमेंट कैसे रखना है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। हम जब कभी कुर्ती का मेजरमेंट लेते हैं, Blouse का मेजरमेंट लेते हैं, तो लोअर ब्रेस्ट और अपर ब्रेस्ट दोनों ब्रेस्ट का मेजरमेंट लेते हैं। लेकिन आपको करना क्या है, जब कोई हैवी साइज होता है ना, थर्टी सिक्स प्लस यानी कि छत्तीस साइज से बड़ा जो साइज होता है, उसमें आपको अपर और लोअर ब्रेस्ट का मेजरमेंट लेना है। वैसे लेना तो आपको कम साइज में भी है, लेकिन अपर यानी कि जो हैवी साइज है ना उसमें आपको ज़रूर लेना है। लेकिन करना किस तरीके से, लगे इनका जो ब्रेस्ट है यानी कि जो इनका साइज है वो फोर्टी टू है, ठीक है। फोर्टी टू में मैं तीन प्लस करूँगा तो बनेगा फोर्टी फाइव, मैं लूजिंग ऐड कर रहा हूँ, और फोर्टी फाइव का जो चौथा हिस्सा बनेगा वो बनेगा साढ़े ग्यारह। तो यहाँ पर देखिए मैंने सिंपली साढ़े ग्यारह पर निशान लगा दिया, ठीक है। आप मेरी बात को समझ गए। अब इनका जो लोअर ब्रेस्ट है वो है फोर्टी वन यानी इकतालीस इंच, इकतालीस में तीन प्लस करूँगा तो बनेगा फोर्टी फोर, चौवालीस इंच, और चौवालीस का चौथा हिस्सा बनेगा ग्यारह। तो आपको सिंपली क्या करना है, इस तरीके से यहाँ पर ग्यारह पे देखें निशान को लगाना है, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है। उसके बाद में क्या करना है, इन दोनों निशानों को इस तरीके से मिलाना है, ये देखें, ठीक है। अब आप देखिए ये वाला जो मैंने यहाँ पे ढाई इंच नीचे निशान लगाया था ना, अगर मैं इस निशान को यहाँ पे लगाता ना तो इसकी शेप देखें ना किस तरीके से जा रही है बाहर की साइड। ये वाला जो निशान है मैं इसको इस तरीके से करता हूँ और यहाँ पर निशान लगा देता हूँ, ये देखें इसकी शेप बाहर की साइड चली गई है। अब इन दोनों निशानों के बीच में आपको पौना इंच का एक इंच का कपड़ा नज़र आ रहा होगा, होता क्या ये इकट्ठा होता है और इसी का झोल बनता है, ठीक है। ये तो हो गई हैवी साइज की बात, यानी जो थर्टी सिक्स प्लस साइज है। यदि कोई छोटा साइज है, थर्टी टू है, थर्टी फोर है, थर्टी सिक्स है, उसमें आपको क्या करना है, ठीक है, उसमें आप अपर ब्रेस्ट लोअर ब्रेस्ट का मेजरमेंट ले लेंगे तो बहुत अच्छी बात है, नहीं भी लेंगे तो उसमें फार्मूला चल जाएगा। उसमें आपको क्या करना है, फार्मूला यही लगाना है, ढाई इंच नीचे आपको निशान लगाना है, ठीक है। जो भी ब्रेस्ट का मेजरमेंट है आपको यहाँ पे रखना है। उसके बाद में क्या करना है, ये जो ढाई इंच का जो गैप है ना, यहाँ पर आपको इस तरीके से बिल्कुल सीधा निशान लगाना है, इस तरीके से, ठीक है। ये देखें एक ब्रेस्ट का आप मेजरमेंट लोगे तो चलेगा, लेकिन निशान आपको ढाई इंच का बिल्कुल सीधा लगाना है, ठीक है। लेकिन ये हैवी साइज है तो मैंने अपर ब्रेस्ट और लोअर ब्रेस्ट का दोनों का मेजरमेंट लिया है ताकि इसके अंदर फिटिंग प्रॉपर आ जाए। उसके बाद मैं आपको जो भी फिटिंग का निशान आपको इस तरीके से लगा लेना, फिटिंग कर लेनी है। मैं उम्मीद करता हूँ आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। अगर फिर भी आपको कुछ डाउट है, कुछ पूछना है तो आप मुझे कमेंट ज़रूर करें। कई बार ऐसा होता है video देख लेते हैं और बट पूरा video नहीं देखते और कमेंट नहीं करते तो चीज़ें समझ में नहीं आती। आप video पूरा देखा करें, चीज़ें समझ में नहीं आती तो कमेंट करें, मैं हर कमेंट का रिप्लाई करने की पूरी पूरी कोशिश करता हूँ। अब मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच.